प्यार दिवाना होता है प्यार तो मस्ताना होता ही है साथ ही कब किस से और कहा हो जाए किसी को पता नहीं चलता है कभी कभी साथ काम करते करते प्यार हो जाता है तो कभी कभी दूसरे प्रोफेशनल में रहते हुए भी रिष्टे जुड़ जाते है बॉलिवुड और क्रिकेट का अभी कुछ ऐसा ही रिष्टा है पिच पर अच्छे अच्छों के छुटी कर देने वाले कई क्रिकेटर्स ऐसे रहे हैं जो बॉलिवुड की हसीनाओं के आगे क्लीन बोल्ड हो गए थे प्यार अंधा होता है और इसमें इंसान चाती और धर्म के सीमाय लांग जाता है यहां तो आपने सुना ही होगा लेकिन क्या आप जानता है कि भात ये क्रिकेट टीम में भी ऐसे तमाम खिलाडी हुए है जिनों औरे दूसरे धर्म में जाकर शादी की तो चलिए आज आपको बताते हैं ऐसे ही कुछ खिलाडियों के बारे में प्यार अंधा होता है और इसमें इंसान जाती और धर्म की सीमाय लांग जाता है यहां तो आपने सुना ही होगा लेकिन क्या आप जानते हैं कि भात ये क्रिकेट टीम में भी ऐसे तमाम खिलाडी हुए हैं जिनोंने दूसरे धर्म में जाकर शादी की तो चलिए आज आपको बताते हैं ऐसे ही कुछ खिलाडियों के बारे में तो चलिए शुरुआत करते हैं क्रिकेटर जहिर खान से जहिर खान धर्म से मुस्लिम है लेकिन उन्होंने मराठी हिंदू सागरी का घाटगे से विवा किया है हाला कि इंटरकास्ट मैरिज करने वाले जहीर पहले खिलाडी नहीं है मुहमद अजरुदीन ने 1987 में नौरीन से शादी की थी लेकिन फिर 1996 में उन्हें तलाग देने के बाद अजरुदीन ने बॉलिवूड एक्ट्रेस संगिता भिजलानी से शादी कर ली हाला कि 14 साल बाद दोनों ने इस रिष्टे को खत्म कर लिया क्रिकेट के तीनों प्रारुपों में दोसों से ज्यादा इंटिनेशनल मैच खेल चुके अजित आगरकर ने अपने दोस्त मजहर की बेहन फातिमा से शादी की थी टेम इंडिया में अपनी शांदार फिल्लिंग के लिए मशहूर हुए मोहमत कैफ ने पूजा यादव से शादी की थी पूजा हिंदू है और वहाँ पत्रकारिता की शेतर से जुड़ी रही है वहीं अपने वक्त के मशहूर क्रिकेटर रहे मनसूर अली खान पतोदी ने अट्रस शार्मिला टागोर से शादी की थी इसके अलावा विकेट कीपर बैट्समैन दिनेश कार्थिक ने 2015 में स्क्वेश प्लेयर दीपी का अलीकल से शादी की थी दीपी का क्रिश्यन है और इससे पहले उनकी एक और पत्मी थी जिनका नाम निकीता था तो कहने का मतलब ये है कि इश्क पर किसी का जोर नहीं है ये ना धर्म देखा है ना चांती ना सरहत हमारी सेलवेस इसकी मिसाल है खास कबरों के लिए जुड़े रहे हमसे देखते रहे फोर साइट्स टीवी